आदुनियानों सौथी किम्तिखा जानू बाल पड़ नियादों आयादों माँ आजादी नी खुश्बूचे सत्याग रहनी महग छे उन तो बहुँ नानों हतो वदारे समझ पड़ नौती पड़ मारा बापूजी औने मारा दादा जी बनने स्वातंत्र सैना नी हता अने आवा तो हजारों लाखों लोकों ना कपरा संगश पछी आपनों देश आजाद था पड़ा कोई खुशी नी वात नौती 200 वर्ष पछी जी आजादी मणवानी आती यानी किम्मत कोड़ी नी रही जात के वी रित है? ए वकते भारत नाना मोटा 562 देशी रजवाड़ाओ मां विख्रहलो दूँ अरे विचारों शूथात जो गुजरात एक जुदो देश होत सवराष्ट्र ने भावनगर एक जुदो देश होत अने अपने ए देश मा जवा माटे पासपोर्ट अने वीजानी जरूर होत पणे वामा एक सास्विरधर्ती पुत्रे आ लोडाना चणा चाववा बराबर पड़कार जीलियो अने पुता नी राजकिय कुने थी थोड़ी समझावट अने थोड़ी सक्ती थी देश ने बनावियो एक आजाद अने खंडित हिंदोस्तान कबर चे कौन अताए एहता आपनीज माटी ना आपनीज धर्ती ना पुत्र सरदार वल्लब भाई पटेल खेडुत पुत्र, लोह पुरुष, जन सेवक, देश सेवक कईक अलगज माटी ना घडायला हता आमानस धार्यू होत तो वकील बनीने खूब कमानी करी शक्या होत बाकीनी जिन्दगी अंग्रेजोनी जेम ठाट थी वितावी शक्या होत पन तेमने तो देश सेवानो कप्रो मार्क पसंग करेव। कारणके सरदार पटेल नानपन थी लईने छेल्ला श्वास सुधी लोढ़ा जेवा मजबूत इरादा साथे चालनार व्यक्ती हाता उताना डर साथे कैम लड़वू अने डर ने कैम हराव वो एमनी आवड़ा थाती वल्लब भाईना सास ना किसा तो मा दर रोच समड़ाती एक वार नानपन मा तेमने बगल मा गुम्डू थेव। एटली पीडा था एक जीव निकड़ी जाए ते समय लोको लाज माते हजाम पासे चता आता जे गरम लोखण ना सड़िया थी तेना पर डाम देता पर न तु वल्लब भाईनी पीडा जोईने हजाम नी पढ़िंबत ना थे पड़ा तो आपना वल्लब भाई तेमने जातेज गरम लोखन नों सड़ियो उपाड़ियो औने पोतेज डामा पीदी दो विश्वास नहीं करो पड़ तेमना मौमाती एक चीज पड़ ना निकली नानपण थीज सहासिक अने नीडर एटले तो कहवाया लोः पुरुष्टेओ लंडन मा वकिलाद शीखी अने गुजरात पाचा आवी ने सफड बैरिस्टर बनिया कोट पैंट धारण करी बिलकुल मौडन, स्मार्ट, यंग अने सक्सेस्फुल बनी गाया वल्लब भाई तेओ बोर्सद मा वकिलाद करता हता एस समय निवाद छे एक दिवस तेओ एक केस लड़ता हता अने एज समय कोट रूम मा तिमने एक टेलिग्राम मढ़ेओ तिमने तार वाँची ने तरत पोटाना खीसा ममुखी दितो अने फरीथी कोट मा दलीलो करवाला गया अने पोटाना असिल ने छोड़ावी ने ज बहार निकड़या लोकों ने तो पची खबर पड़ी कि ते टेलिग्राम तिमनी पत्नी ना मुरुत्यूना समाचार नो अतो छता पण ते जरापण विचलित न थाया पूरी कर्तव्य निष्ठा थी ये केस लड़या अने जीतिया पण आवा मजबूत हता लोह पुरुष वल्लब भाई पठे ओगणी सो तेर मा वल्लब भाई ये अमदावाद मा वकिलाच शरू करी पण त्या सुधी तो तेमने भारतना राजकरन कि नेताओ साथे कोई संबंध नो तो ओगणी सो सत्तर मा तेओ गांधी जी ना संपर्क मा आवया पची तो जेम लोढ़ू चुम्बक नी नजी कावताच खेंचावा लागे ने एवी जरीते गांधी जी ने मड़या पची बल्लब भाई ने पण देश प्रेम औने सत्यागरह आकर्षवा लागया पचीशू वल्लब भाई ये कोट पैंट छोड़या अने खादी अपनावी 1924 ती 1928 अमदावाद ना मेर तरीके नी भूमी का पण इमने निष्ठा साथे सफ़ड ता पूर्वक निभावी 1928 मा जयारे गुजरात मा खेडुतों नी दैनी अस्थिती होवा छता अंगरेज सरकार तिमनी पासे थी आकरो कर वसुली रही हती आवा समय बार्डोली ना 20,000 खेडुतों ने साथे लईने वल्लब भाई ये सत्याग्रह करेओ बार्डोली सत्याग्रह अने हुंकार करेओ मारा खेडुत भाईयोंने बहनो आपने अंगरेज हुकूमत सामे नई जुकिये टैक्स नई भरिये टैक्स ना विरोध मा सत्याग्रह करीशुट आखरे अंगरेज सरकार ने नंबू पडेओ सर्दार नी आगेवानी ए खेडुतोंने जीत अपावी आएद सत्यागर हतो जिना पछी बार्डोली ना खेड़ुतो ए तिमने सरदार नुबिरूद आप्यों अने लोकनेता वल्लब भाई पटेल बन्या सरदार वल्लब भाई पठेल सरदार पटेले खेडा सत्यागर, बोर्सद सत्यागर, असहकार आंदोलन, जंडा सत्यागर, बार्डोली सत्यागर, सविनाय कानून भंग अने हिंद छोड़ो आंदोलन मां गांधी जीना साच्चा साथी बनीने साथाप्यो 1929 मां देशे पूर्ण स्वराज निमां करी, पचीतो एव बनवा लाग्यू के सरदार घरमा ओछू अने जेल मां बधू रहता 1942 मां भारत छोड़ो आंदोलन दुनियानी सवथी मोटी करांथी बनी चुक्यो हतू अने त्यारे सरदार पटेले कही दिदू कि हवे भारत कोई पण हिसाबे गुलामी सहन नहीं करे आखरे अंग्रेजी हकू मत छुकी अने आजाद भारत ना आकाश मां आपनों जण्डों लेहरायो पंदर अगस्ट ओगणी सो सुर्तालिस ना रोज बसो वर्षनी लाभी गुलामी पची भारत देश आजाद थयो परन्तु भागलानी मोगी कि मत चुक्वीने अने वातन याँ पूरी न थी थती मैं कयू एम एक तरफ विखरायला रजवाडाओने हिंदुस्तान मा भेलववानी रणनीती नो भार अने बीजी तरफ देश ना गुरुमंत्री तरीके नी मोटी जवाब दारे साथे सेना अने पोलिस नो नवो कार्यभार अने आब अधानी वच्चे सरदार नू लथर तु स्वास थे पनादुनिक माभारत ना आ अर्जुन तो देश सेवाना जे जे मौका मरता गया एम एम निभावता गया आज कोई कहे कि हमने पार्लामेंट तो बनाई आजाद इपाली लेकिन ये पार्लामेंट तो बच्चा है और हम केवल परदेशियों की नकव करना नहीं चाहते हैं पार्लामेंट तो हमें हिंदोस्तान के जंक के अनुसार जो पार्लामेंट बनानी हो पैदा करनी हो तो केवल उसीके पर नजर रखते हमें चलना नहीं है लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि कम से कम जब तक हिंदोस्तान मजबूत नहों है उनकी नसों में रुदीर बहने न लगे ठीक तरे से तब तक हमें आपस में एक दूसरे के सामने मोर्चा बांदने से कोई भाइदा नहीं करता है जबी हमें आर्थिक स्वतनत्राता चाहिए तो उसमें काफी कुर्बानी करनी पड़ेगी जो कुर्बानी हमने आजादी पाने में ही उससे दूसरी पतार चाहिए और उसमें काम भे दूसरी पतार से लेना पड़ेगी मातर गांधी जीज नहीं परन्तु अंग्रे जो पन मानता हता कि सर्दार पटेल एक नाच्रल अद्मिनिस्ट्रेटर चे अने तिमने अनुभव नी पण जरूड नथी भारत ना बंधारनने घणवा माँ पण तिमने एक महत्वनी भूमी का भजवी साथे ज आजात भारत मा अद्मिनस्ट्रेटर अद्मिनस्ट्रेटर सर्विसेज नू योगदान कैम करीने भूली शकाए आ अड्मिनस्ट्रेटव सर्विसिस पन सर्दार सहेब नीच देन छे एटलेच तो आजे सर्दार ने आजात भारत ना Father of Indian Administrative Services पन कहवामा आवे छे तिमने भागला पछी भारत आवेला निराश्रेतोंनों पुनह वसन पन सुनिश्चित करियो अने हा भारतीय संस्कुर्तीनु चिन्न गणातू सोमनाथ मंदिर मुगलो सहेत ना विदेशी हमला खोरो द्वारा सदियो सुधी लुटातू अने टूटतू रहू पन भारत आजात थया पछी सोमनाथ नी ए हालत जोई सर्दार ने दुख थतु हतो बस पचीतो शु आजाद भारत ना पहला गुरुह प्रधान सर्दार बल्लब भाई पटेले इना जिनुनो धार नू नेम लिधू अने जुओ आजे जाजर मान सोमनाथ मंदिर नी खीमती पताका दुनिया भर मा लहराए छे तेमनी दुरंदेशिता नूज पनि नाम छे कि आजे आपनों गुजरात हर्याडू बनियु जे सुका कच्छनी धर्ती ने पण नर्मदानों भीनों स्पर्ष थाई रहो छे सरदार सरोवल डैम जेना कारणे गुजरातना 10 हजार थी वधू गामडाओ 150 थी वधू शेहरो अने राज्यना 4 करोड लोको सुधी क्याक पीवा माटे तो क्याक सींचाई माटे नर्मदानों पाणी पहुँची रहो छे तेनों विचारपन सव प्रथम मुक्यो हतो सरदार सहेवे देश ने आजाद करयो एक करयो अखंडित करयो देश ने सुशासन आपयो अन्या तमाम जरूरी काम पूरा करीने देश ने पगभर बनावीने सरदारे चीर विधाय लिधी सरदार नी अन्ती में आतरा आखो देश उम्टियो तो एमने श्रद्धान जली आववा ए वखते बापुजी एमने कहुँआतू आदेश सरदार नो रूणी छे बेटा हैमनो रूण आपने चुकवानू रहू पची तो भारत देश आजाद बक्षिनी जे मुडवा लाग्यो आगण वद्वा लाग्यो बड़ा अफसोस कि अखंड भारत ना शिल्पी सरदार पटेल नो रूण आपने चुकवी न शक्य अटला महान नेता मात्र चौपड़ियों न निबंध मां अने जाहर रजाओ मांज रही गया आजे ना सरदार छे ना बापुजी छे तो एक उंडो अफसोस कि काश आपने सरदार ने का एक मोटी भेटा पी शक्या होत आतो सदनसीबे नरेंद्रबाई गुजरात ना मुख्यमंत्री बन्या अने अमने इतियास मां पहलो संकल्प करूँ विश्व मां कोई लीडर ने कदी ना पाई होई एवी भव्य शद्धान जली आपवानों संकल्प सरदार पटेल नी विश्वनी सवथी उँची सवथी भव्य अने सवथी शांदार प्रतिमा बनाववानों नेर्लें जेटली विराट सरदार नी प्रतिभा एटली जविराट एमनी प्रतिमा स्टैच्च्यू अफ योनेटी 122 मीटा रूँची नर्मदाना खोडामा सरदार सरोवल डैमनी बराबर सामे आ भव्य प्रतिमानु निर्मान कार्य बस समापनना आरे छे पड़ आ मात्र समारक न थी अहीं सुशासन अने सरदार नी नीतियो पर थशे रिसर्च अने सरदार पटेलना जीवन पर एक विशाड प्रदर्शनी पण हशे ज्याथी देशने मड़शे न्यू इंडियानो संदेश अने हमेशा एक अने अखंडित रहवानी प्रेरना पण तो तैयार थाई जाओ गुजरात बनवानु छे देशनी साथे दुनिया भरना पर्याटको नू आकर्शन नू केंद्र गुजरात देशने आपशे दुनियानू सवथी उंचू समारक अभव्य प्रतिमाने 31 मी ओक्तोबर 2008 न रोज सरदार साहेबनी जन्म जयनती न आवसरे माननी या बड़ा प्रधान नरेंद्र मोदी कर्शे देशने समर्पित तो आवो आपने सव आजादी नू मूल्य समझिये जातपाथी उपर उठी ने एक हौबा नो संकल्प करिये जैम सरदार कहता हता आज जो हम आजाद हो है तो आजाद हिंदुस्तान के सुकुत रोकाई तर्टब यह है कि इसको फिर गुलाम बनने न दे और इसको फिर पीछे हटने न दे आदे हटाना तो आज दुनिया का डंग क्या रहा है तुसी माफत हिंदुस्तान को चलना है तब तो हिंदुस्तान आजाद जिंदा हो सकता है और आगे बढ़ सकता है तो आवो उजविये भारत नी एकताने, अकंडितताने, विकास ने तो आवो वड़ा प्रधान नरेंद्र मोदी जी साथे सरदार सहेबना सपनानू भारत बनावी Statue of Unity, अकंड भारत ना प्रणेताने, राष्ट्रनी सर्वश्रेष्ठ श्रद्धान्जली, जय हिंद।